नमस्कार मित्रू आज है पहली जन्वरी और मैं हूँ डॉक्टर हरी निवास सबसे पहले अपने सभी सुनने वालों को इस अंग्री जी नूतन वर्ष की खुब खुब सुब कामना है आपका ये नया साल आपकी सभलताओं का प्रतीक बने आपकी इच्छाओं की पूर्ती हो इश्वर आपको इस प्रकार की सदगुद्धी दे कि आप अच्छे अच्छे कारे कर पाएं और सबसे बड़ी बात ये है कि जो गूल आप निर्धारित करें वो आप पूर्ण कर पाएं देखे ये एक बड़ा विवाद का विशे है विसेस करके संस्क्रुप वालों के लिए कि इस नूतन वर्ष को मनाना चाहिए नहीं मनाना चाहिए ये तो हमारा नूतन वर्ष है ये नहीं ये तो अंग्रेजों का नूतन वर्ष है उनकी घुलामी की जो हमारे उपर असर है हम सिर्फ इस लिए इस वर्ष को मनाते हैं बहुत सारी ऐसी बात है बहुत दिन बाद एक लेख जैसा फिर से मैंने पढ़ा कि अंग्रेज भी पहले नूतन वर्ष जो है अप्रेल में मनाते थे जनवरी में नहीं मनाते थे लेकिन अप्रेल में जब वो मनाते थे तो भारती नूतन वर्ष के बहुत आसपास था तो फिर वो भारती संस्कृती की जलक उसमें दिखाई देती थी इसलिए उन लोगों ने ये तै किया कि हम यहां से नहीं हम जन्वरी से नहीं वर्स मनाएंगे तिक यह एतिहासिक तत्थिस में कुछ भी हो सकते हैं मैं उनमें नहीं बढ़ता हूँ लेकिन जो भी कार्याप करते हैं आप विवाह करते हैं मैंने पहले भी ये बात कही थी उसमें कार्ड में आप सिर्फ तीथी नहीं चपबाते हैं आप तारीख चपबाते हैं आप अपनी इन्वर्सरी तारीख के हिसाब से बनाते हैं आप आपका जन्म दिन तारीख के साब से बनाते हैं, आपने अपने प्रत्येक भरे हुए फॉम में यही अंग्रेजी तारीख लिखिए, आप सब जगे इसका प्रयोग करते हैं, सब जगे इसका उपयोग करते हैं, इसी के अनुसार रविवार की जो छुट्टी होती है, उस इसी के अनुसार आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, इसी के अनुसार जो सेलराइड परसन हैं, उनको तनखाएं मिला करते हैं, और जिस व्रकार से उनको तनखाएं मिलते हैं, जो लोग अपनी दुकान चलाते हैं, उनको भी इसी के अनुसार अपनी दुकान में, अपने व होगी और खरीदी होगी तो इसके साब से चाहे आप आर्मी की केंटीन में चले जाएं चाहे आप कहीं भी चले जाएं इसी प्रकार से सारी विवस्थाउं की जाती है है तो आप उपयोग में सब जगें इस तारीक को लाएंगे लेकिन अगर नूतन वर्स की बात आ जाए तो भाई आप कहेंगे कि नहीं अगर हम ये नूतन वर्स मना रहे हैं तो इससे तो हमारी संस्कृति कोहानी पहुंसती है भाई इस नूतन वर्स को मनाने का तरीका अगर आपको अच्छा नहीं लगता है जिस तरीके से अंगरेज ये सुनूतन वर्स को मनाते हैं आप मत मनाईए आप अपने हिसाब से मनाईए अब आप कहेंगे कि प्रकृति के तोर पे भी ये समय बहुत अच्छा नहीं है प्राकृतिक रूप से भी इस समय न तो कोई ऐसी फसल आई है न कोई ऐसा महत पुन कारी हुआ है कि जिसकी बजह से हम यहां पे आनंद मनाए तो भाईय मैं यही कहूंगा कि आनंद मनाने का कोई भी कारण हमें ढूनने नहीं जाना होता है हम अपने आप उसको खड़ा करते हैं नहीं तो आपको जन्म दिन पे भी आनंद ही मनाना चाहिए भाईय आप राम, कृष्णिया, गांधी जी तो हैं कि जो मरने के बाद भी नास्ति ये शाम, ये शाक आए जरा मरन जम बयं जिनके यस रूपी शरीर को मृत्यू का आया, पृध्धावस्था का भै नहीं है ऐसे तो आप के नहीं है तो फिर आप जन्म दिन कैसे मना सकते हैं आपको तो पता होगा न कि इश्वर के यहां से मेरा आयुशी कितना है ये तो मैं लिखवा के आया हूँ अब अगर मेरी आयुशी में से 30 साल चले गए है तो मुझे प्रसन होना चाहिए मुझे दुखी होना चाहिए मारकें डियमुनी की कथा सुनिया एक-एक साल बीतना था उनके माता पिता जन्म दिन मनाने को तयार नहीं थे क्योंकि उनको पता था कि उनका पतर सिर्फ 5 साल तक जिन दा रहेगा तो अगर आपको ये पता है कि आपका आयुशी च्छीन हो रहा है दिन प्रती दिन साल दर साल तो आप उसका आनंद कैसे मना सकते हैं हम हर उस बात को जिस बात में साइध हम डिप्रेशन में चले जाए साइध हम थोड़ी परिशान हो जाए हम उनको आनंद के रूप में मनाते हैं अगर कोई आपका जन्म दिन नहीं मनाता है आप 55 साल के हो गए मेरी तरह तो संभव है कि आप सोच में पड़ जाएं यार मैं तो 55 साल का हो गया हूँ मैंने जिंदगी में क्या किया अब तो मैं बहुत जादा जिंदा भी नहीं रूँगा मेरी पुत्र का विवा हुआ नहीं हुआ मेरी पुत्री की जवाबदारिया है ये है वो है और वो अगर जादा सोचने में पड़ जाए तो भैया अपने जन्म दिन पे वो जीने की बजाए ऐसे ही मर जाएगा इसलिए इस प्रकार के हमारे यहां रयोग किये जाते हैं और हम उसका लाख लेते हैं तो भाईया अगर आप जन्म दिन जैसा त्यवहर मना सकते हैं तो अंग्रेजी नव वर्स आप क्यों नहीं मना सकते हैं और फिर मैं आपसे यह कहता हूँ कि आपको किसी से सुभेच्छा लेनी है नहीं लेनी है लेकिन जो लोग अंग्रेजी नव वर्स इसको मानते हैं उनको सुभेच्छा देना आपकी फर्ज का एक भाग मानता। क्योंकि आप अपने लिए नहीं जी सकते हैं, आपको औरों के लिए जीना चाहिए। तो जिसको इससे आनंद होता है, उसको आनंद देना, यह हमारी संस्कृति है पिया। तो मैं तो फिर से सबको इस नूतन वर्ज की खुब-खुब सुब कामना है देता हूँ, जो लोग भाशाओं के बंधन बांगते हैं, आई बार मेरे चैनल पे इस प्रकार के कमेंट्स आते हैं, कि आप अंग्रे जी वर्ड का उपयोग कम कीजिए, आप उर्दु शब्दों क प्रियोग मत कीजिए, आपको शुद्ध हिंदी बोलनी चाहिए, भीजा हम तो शुद्ध संस्कृत भी बोल सकते हैं, लेकिन उसकी उप्रियोगिता कितनी रह जाएगी, जब मैं एक ऐसी भाशा का प्रियोग करता हूँ, जिसमें न मुझे उर्दु से कोई गुरेज है, और ना ही अंगरेजी से मुझे कोई परहेज है, लेकिन तो मैं अपनी हिंदी भाशा को ही करता हूँ, मैं सर्वाधिक प्रियोग तो उसी भाशा के शब्दों का करता हूँ, तो ये भाशा एक बंगाल में बैठा हुआ, एक उरिशा में बैठा हुआ, एक पंजाब में सकता है वो भी इसको समझ सकता है अगर मैं सुद्ध हिंदी का प्रयोग सुरू कर दूं तो बहुत कम लोग ऐसे हैं जो इस चीज को समझ पाएंगे वसुधहिविकुटुम्वकम यह हमारा सिध्धान्त रहा है जो लोग संकुचित मान सिखता वाले हैं उन लोगों को कोई बदल नहीं सकता है लेकिन ना तो मैं भाषा के संदर्व में ना ही मैं इस प्रकार के तेवहारों के संदर्व में और ना ही किसी अन्य संदर्व में आप से यह कह सकता हूँ कि आप खुद को बात के लगे हाँ, अगर मुझे कोई पत्र लिखना है, हाँ, अगर मुझे कोई जनम पत्री छपवा नहीं है, मेरी पत्री की विवाह की, जो आप कहते हैं कि, गुझराती में कहते हैं कमकूत्री, जिसको आप विवाह का काड कहते हैं, वो जब मैंने चपवाया, उसको मैंने संस्कृट में चपवाया था, वो मेने उर्दू में ने चपबाया, उसमें इंगलिज भास्टा का भी प्रियोग नी था, वो मेने संस्कृत में चपबाया, क्यों? क्योंकि वो सिर्फ मेरे सरकल में मेरे जानने वालों तक मुझे बेजना था, उन्हें पता है, मैं संस्कृत का अध्यापक हूँ, मैं संस्क चुति नाम का चैनल बनाया है उन तक वो चीजी सूप में पहुँचे समझें नहीं समझें फौन करके पूछ लेंगे लेकिन अगर आप कहें कि मुझे उसी प्रकार के भासा का सब जगे प्रयोग करना चाहिए तो ये मेरे लिए संपो नहीं है इसी प्रकार से जो लोग इस प्रकार के बंधर रखते हैं कि नहीं साब यह तो अंग्रेजों का नुतन वर्स है इसको हम क्यूं मनाएं इसकी सुबकामनाएं नहीं देनी चाहिए आपस में नहीं बोलना चाहिए भाईया हमारे यहां गुजरात में रहते हैं दिवाली पे नव वर्स मनाते हैं हम उत्तर प्रदेश से हैं काने को ब्राह्मन हैं हम सुक्ल यजुरवेदी शाखा के ब्राह्मन हैं कश्यब गोत रहे इन सब के अमसार हम चैतरी पंचां को मानते हैं तो वो भी हमारा नूतन वर्स होता है तो हम दिवाली पे भी सबको सुभकामनाय देते हैं दिवाली के दूसरे दिन नौ वर्स की हम चैत्र में भी सबको सुभकामनाय देते हैं भया हमारे ओफिस में पार्सी लोग हैं उनका जब नूतन वर्साता है तब भी उनको सुभेच्छा देते हैं, तो मुझे तो इसमें कोई गलत बात नजर नहीं आती है, और मैं तो यहीं मानता हूं, कालिदास ने लिखा है, उत्सो प्रियाहा खलू जना, हमें जब जब मौका मिले, तब तक अपने लिए ने, दूस नूतन वर्स होता है, हर धर्म का, हर मजब का नूतन वर्स उतना ही महत पूर्ण होता है, सबको हमें बराबर मान सम्मान देना चाहिए, हाँ, आपको पूजा करनी है, आपको पाठ करना है, आपको नए वर्स के लिए अपने संकल्प लेने हैं, आपको अपने गोल ने धाल हमारे तो एक नित्र ऐसे हैं कि उनको कोई इस दिन सुभेच्छा दे दे तो वो कहो तो अनाप सनाप उसको आसिरबात दे डाले कि आपको पता नहीं है ये तो हमारा नूतन वर्स नहीं है ये तो ऐसा है और ये तो बैसा है तो या ऐसे सभी लोगों को मेरा प्रणाम लेकिन जो भी हमारी बात से सम्मझ है उन सब को इस नव वर्स की खुब-खुब सुब करना है सब फलें फूलें सर्वे भवन्तु सुखिनाहा सर्वे संतु निरामया सर्वे बज्द्रानी पस्यंतु माकस्य दुख भाग भवेद भया ये प्राष्णा करने के लिए हमें ये आव प्रामना है सब का ये वर्स कि ये इंग्लिस फर्स है जिन तारीकों के पर सेलरी मिलती है जिन तारीकों के आधार पर हमारे सारे विवार किये जाते हैं उसकी बहुत-बहुत सुक्राइब